नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा अबहरिस्ट शिर्फ के बारे में अबहरिस्ट शिर्फ के फादे और नुक्षान अबहरिस्ट एक आयरुवेदिक शिर्फ यानि टोनिक है जिसे गूड और कई परकार की जड़ी ब्यूट्यों से मिला कर बनाया जाता है अबहरिस्ट शिर्फ का उप्योग मुख्या रूप से पाचन समस्याओं जैसे गैस, कबज, ववासी, सक्त, मल, मल का जमाओ, पेट में सूजन, पेट की मासपेशियों पर दबाओ, कर्मी विकार, आंतों में स्तिलता और मल में रक्त आदी समस्याओं के इलाज के लिए किया पाचन तंतर को मजबूत करने में सायक होती है, अगर आपके पाचन में जुड़े पुराने विकार, किसी अन्य दवाओं से ठीक नहीं हो पा रहे, तो ऐसे में आपको एक बार अभैरिट सिर्फ का सेवन जरूर करना चाहिए, अभैरिट सिर्फ के सेवन से आपको कुछ सम में ही इसका चमतकारी प्रणिना मिलेगा, अभैरिट सिर्फ को अभया, दराक्षा, मदूका, विदंगा, गूडे, त्रिवर्त, गोचुरा, धनिया, चाविया, इंदरवरनू, सुन्ती, मिश्रिया, दंती और मोक कारसा, आधी तत्वों को से मिला कर बनाई गई है, आप सिर्फ को गुनकने पानी के साथ दिन में एक या दो बार तीस मिली की मातरा में ले सकते हैं, लेकिन बैतर होगा कि आप अपने आयुरुवेदिक चिकित्षिक दवारा बताई गई मातरा ही उप्योग करें, कबज की समस्या लोगों में आम होती जारी हैं, जिसका परमुका अनिमियत, जीवन शैली और खराब खान पान है, कबज से राहत दिलाने में अवैरीट सिर्फ बहुत फादे बंद है, पाचन तंतर में जुड़ी सभी समस्याओं को दूर करने के लिए अवैरीट सिर्फ का सेवन फादे बंद होता है, अवैरीट सिर्फ में कुछ ऐसे तत पाए जाते हैं, जो पाचन में सुधार कर पाचन तंतर को सवस्त्व मजबूत बनाए रखता है, अवैरीट सिर्फ का उप्योग लिवर से जुड़ी सभी समस्याओं के लाज के लिए किया जाता है, अवैरीट सिर्फ के इस्तेमाल से आते सवस्त रहती हैं और यह आतों को कमजोरी को दूर करता है, और दूसीत मल को आतों में जमा नहीं होने देता, इसके अलावा अवैरीट सिर्फ का उप्योग दस्त की समस्याओं के लिए भी किया जाता है, अपच के कान होने वाली कबज की समस्या वासी रोगों का मुखे कान है, वासी रोग के कान सोच के समय कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है अवैरिष सिर्प कबज की समस्या को दूर करने के लिए एक अचूक वेलाज है अवैरिष सिर्प पूर्ण रूप से आयरुवेधि कोश्दी है इसकी अभैरिस्ट शिरफ का कोई भी नुक्षान या साइड एफेक्ट नहीं होता है लेकिन अभैरिस्ट शिरफ की ओवर डोज लेने से पेट खराब हो सकता है इसलिए अभैरिस्ट शिरफ का इस्तेमाल आयरुवेदिक चिकच्च के निर्देशों नुसारी करना चाहिए अभैरिस्ट लेने में साव धानी बरतें गरववती वे सुगर का पेशेंट डोक्टर की सला के अनुसार ही अभैरिस्ट लें नमस्कार